सीमा हैदर के आगे फेल हुई भारती एंटिलियंस सीमा के पांच बड़े जूठों को किया अंदे खा शान से सीमा दे रही भारती मीडिया को इंटर्व्यू दिवानगी में सीमा हैदर ने लांग दी पाकिस्तान नेपाल की सरहदें प्रिमी से मिलने पहुच गई भारत भारत पहुचते हीं मीडिया की सुर्ख्या बनी सीमा हैदर पर उठ रहे कई सवाल हैदर के पासवर्ट से लेकर उसकी पढ़ाई तक पर खड़े हो रहे सवाल पांच बी पास फिर भी बोलती है फरटदार अंग्री जी कम्पूटर में भी एक्सपर्ट लोगों का ठनक रहा दिमाग आखिर कैसे कोई पांच मीपास कम्पूटर एक्सपर्ट होने के साथ बोल सकता है फरटदार अंग्रीजी लोग बता रहे हैदर को पाकिस्तानी एजेंट, पाकिस्तानी सेना में है हैदर का भाई, कहीं किसी special task को पूरा करने तो हैदर नहीं पहुंची हिंदुस्तान, कई सवालों के जाल में फसी सीमा हैदर, हैदर के खुद के दावे नहीं हैदर को जारिश है, चैनल पर पहरी बार आहें तो इसे सबस्क्राइब करें, वीडियो को लाइक करें सीमा हैदर के पांच होट ने उसकी प्रेम कहानी को सवालों के घेरे में खाड़ा कर दिया पहला नेपाल के रास्ते भारत आने पर उठ रहे सवाल सीमा हैदर के नेपाल के रास्ते भारत में दाखिल होने पर सवाल उठ रहे हैं सीधे पाकिस्तान से वीजा लेकर भारत आने के बजाए सीमा ने नेपाल का वीजा लेकर नेपाल पहुँच भारत में दाखिल हुई सीमा का ऐसा कारना सवालों के घेरे में है पाकिस्ताने यूट्यूवर श्वेब मलिक ने सीमा पर सवाल उठाए है मलिक का कहना है सीमा पाकिस्तान की एजेंट हो सकती है जो भारत में किसी एस्पेसल टास्क पर देजी गई हूँ हलाकि कई लोगों ने यूट्यूवर के सवाल को बेबुनियाद बताते हैं पाकिस्तान में महलाओं के हारा परहिस्वर उठा दिये पांच भी पास सीमा बोद्धिया फरटदार अंग्रीजी सवाल इसलिए उठ रहे क्योंकि सीमा जो खुद को पांच भी पास बताती है लेकिन सीमा की अंग्रीजी पर पकड़ काफी अच्छी है सीमा में ने बताया पबजी खेलने के दर्म्यान उसकी और नोईडा के सचीन के बातचीत शुरू हुई दोनों के बीच प्यार हुआ और वो अपना घर छोड़कर भारत आ गई कम्पीटर मुवाइल चलाने में है एक्सपर्ट सीमा हैदर ने भले ही पांच में तक की पड़ाई की हो लेकिन वो कम्पीटर और मुवाइल चलाने में एक्सपर्ट है पबजी खेलने की शौकिन सीमा को मुवाइल पर ही सचीन से प्यार हो गया सचीन और सीमा हर दिन 2-3 घंटे पबजी पर सचीन से बात करती थी यही नहीं जब भारत आई तो सीमा ने दूसरों से होट स्पोर्ट लिकर सचीन से बाचित की सीमा ने पाकिस्तान के हैदर से किया था प्रेम विवा सीमा हैदर का एक हलपनामा भी सामने आया है जिसमें सीमा के एक बड़े जूट का खुलासा हुआ हलपनामे से पता चलता है गुलाम हैदर के साथ उसकी साधी बिना किसी दवाब की हुई थी इस हलफ नामे में साफ साफ लिखा है उसने गुलाम हैदर से साधी करने से दस दिन पहले ही अपने पिता का घर छोड़ दिया था विए सीमा के घर वाले सीमा की मरजी के बिना उसकी साधी कर रहे थे यहां तक की हलफ नामे और आधार कार्ड के उन में भी पाफी अंतर है और उन रुपेयों से पहरे दुबय फिर नेपाल के रास्ते भारत आई सीमा को ये से बताना जितना आसान लग रहा है उतना है नहीं सोसल मीडिया पर लोग पूच रहे हैं चार सवाल पहला सीमा और उसके चार बच्चों को अब तक डिटेंसन सेंटर क्यों नहीं रखा गया सचीन जो कई दिनों से पांच पाकिस्ताइए नागरिक को पना दे रहा था उस पर कोई कारवाई अब तक क्यों नहीं हुई सीमा और उसके चार बच्चों को अब तक पाकिस्तान क्यों नहीं डिपोर्ट किया गया कैसे सीमा और उसके चार बच्चे भारत में अवेज तरीके से प्रवेश कर गये